Hello everyone, welcome to PharmaRocks YouTube channel. PharmaRocks के यूट्यूब एजुकेशनल चैनल में आपका स्वागत है। आज के VIDEO LECTURE में हम डिटेल में स्टडी करेंगे ITRACONAZOLE MEDICINE के बारे में और हम सीखेंगे उसके BASIC USE के बारे में, साथ ही जानेंगे कि उसके SIDE EFFECTS वगैरह क्या होते हैं और सीखेंगे उसके DAILY DOSE के बारे में। तो यहाँ पे मैं आपका बेसिक कॉन्सेप्ट क्लियर करूँ तो ITRACONAZOLE जो है वो ANTIFUNGAL MEDICINE है और जानते हैं डिटेल में हम ये मेडिकेशंस के बारे में कि कौन से अलग-अलग फंगल इन्फेक्शन को ट्रीट करने के लिए ITRACONAZOLE को यूज़ किया जाता है। तो expert LECTURE by Amar sir, assistant professor and founder of PharmaRocks. Thank you for being in 2.7 lakh family of PharmaRocks. Updated रहिए फार्मा नॉलेज के साथ। एक्सेस कर सकते हैं study material, test series, VIDEO LECTURE PharmaRocks के ऐप ऊपर। तो जो स्टूडेंट्स Android फ़ोन यूज़ करते हैं वो Android ऐप डाउनलोड कर सकते हैं और आईफोन यूज़र ऐप स्टोर से भी डाउनलोड कर सकते हैं। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर मिल जाएगी। तो सबसे पहले जानते हैं ITRACONAZOLE के बारे में। तो ITRACONAZOLE जो है वो ANTIFUNGAL MEDICATIONS कहा जाता है और ये बहुत सारे नंबर ऑफ फंगल इन्फेक्शन को ट्रीट करने के लिए हम उसको यूज़ करते हैं। फार्माकोलॉजिकली हम देखें तो ये एजोल क्लास का ANTIFUNGAL MEDICATION है। तो ये आपको खास याद रखना है कि ITRACONAZOLE जो है ANTIFUNGAL MEDICATION है और ये एजोल क्लास का मेडिकेशन कहा जाता है। और ये फंगल के साथ साथ जो यीस्ट के इन्फेक्शंस होते हैं ये सभी को ट्रीट करने के लिए यूज़ किया जाता है और साथों साथ ये इन्फेक्शन को फैलने से ये रोकता भी है, मतलब कि प्रिवेंट भी करता है और ट्रीट भी करता है फंगल एंड यीस्ट इन्फेक्शंस को। बहुत सारे उसके अलग-अलग डोजेस फॉर्म अवेलेबल होते हैं। और ये क्या करता है, ये मेडिकेशंस लेने के बाद जब ये आपकी बॉडी के अंदर इफेक्ट देना स्टार्ट करेगी तो स्टॉप करेगी जो ग्रोथ होती है फंगस की, उनकी ग्रोथ को जो है वो काफ़ी कम कर देती है और धीरे-धीरे स्टॉप कर देती है, जिससे फंगल इन्फेक्शन जो है वो बॉडी के अंदर कम हो जाता है। तो उसके अलग-अलग हम डोजेस फॉर्म देखें तो ITRACONAZOLE जो है वो कैप्सूल डोजेस फॉर्म के अंदर अवेलेबल है कि यहाँ पे आप देख सकते हैं उसके कैप्सूल की जिसकी स्ट्रेंथ रहती है 100 मिलीग्राम। तो मार्केट के अंदर यूजुअली 100 मिलीग्राम के उसके ये कैप्सूल्स जो है वो अवेलेबल होते हैं। फिर देखें तो ITRACONAZOLE का ओरल सस्पेंशन भी अवेलेबल होता है कि जिसकी स्ट्रेंथ आप देख सकते हैं 20 मिलीग्राम। और इट्रापेट करके ये सस्पेंशन देख सकते हैं कि जो ज़्यादातर वेटरनरी यूज़ के लिए भी यूज़ किया जाता है। फिर ITRACONAZOLE की यहाँ पे जेल देख सकते हैं कि जो 1% वेट बाय वेट कंपोजिशंस के अंदर अवेलेबल है। और ITRACONAZOLE का सोप भी अवेलेबल होता है, मतलब कि उसका साबुन भी अवेलेबल होता है कि जो अलग-अलग फंगल इन्फेक्शंस के दौरान उसको यूज़ किया जाता है।
तो आप समझते हैं उसके BASIC USE के बारे में। तो ITRACONAZOLE जो है वो अलग अलग फंगल इन्फेक्शंस जैसे कि जो लंग्स के अंदर जो फंगल इन्फेक्शंस होता है उसको पूरी बॉडी में स्प्रेड होने से रोकता है। साथों साथ जो हमारे हाथ और पैर के जो नाखून होते हैं कि जो फिंगर नेल्स हम कहते हैं और टो नेल जो कहते हैं, कि यहाँ पे जो आप डायग्राम के अंदर देख रहे हैं कि यहाँ पे कि आपके पैर के नाखून है या फिर आपके उंगलियों के जो नाखून है, फिंगर्स के जो नाखून है, उसको उसके अंदर जो फंगल इन्फेक्शन होता है तो उसके इलाज में ये ITRACONAZOLE जो है वो प्रिस्क्राइब किया जाता है। फिर यहाँ पे ये पॉइंट देखो तो ITRACONAZOLE के जो कैप्सूल्स है वो यूज़ किया जाता है तो treat fungal infection in the lungs that can spread throughout the body. कि एक बार समझो कि आपके लंग्स के अंदर ये फंगल इन्फेक्शन फैलता है तो वो धीरे धीरे क्रोनिक होकर आपकी पूरी बॉडी के अंदर फैलता है, तो वो होने से भी रोकता है ये ITRACONAZOLE. फिर दूसरे हम उसके यूज़ देखें तो उसका जो ओरल सॉल्यूशन जो हमने अभी देखा था कि ओरल सस्पेंशन फॉर्म में जो ITRACONAZOLE का जो ओरल सॉल्यूशन होता है कि जो लिक्विड डोजेस फॉर्म कहते हैं, तो वो यीस्ट इन्फेक्शन को जो है वो ट्रीट करने के लिए यूज़ किया जाता है। और ये यीस्ट इन्फेक्शन जो है वो आपके माउथ के अंदर होता है एज वेल एज थ्रॉट के अंदर होता है, या फिर आपकी इसोफेगस कि जो हम अन्न नली कहते हैं वहाँ पे, कि जो फूड पाइप कही जाती है वहाँ तक जो कई बार ये फंगल इन्फेक्शंस फैलते हैं तो उसके इलाज में भी ये ITRACONAZOLE का ओरल सस्पेंशन जो है वो प्रिस्क्राइब किया जाता है। तो यहाँ पे आप देखो ये टंग के ऊपर ये जो आप देख सकते हैं पूरा ये जो इन्फेक्शन फैला हुआ है ये भी एक फंगल इन्फेक्शन है कि जिसको ओरल थ्रश भी कहा जाता है या फिर oropharyngeal candidiasis जो हम कहते हैं। तो उसके इलाज में कि यहाँ पे देखो आप ओरोफेरेंजियल जो ये कैंडिडायसिस आप देखते हैं, वजाइनल कैंडिडायसिस वगैरह होते हैं, तो उसके इलाज में भी ITRACONAZOLE प्रिस्क्राइब की जाती है। यहाँ पे आप देखो आप ओरल कैविटी के अंदर थ्रॉट के ऊपर ये यहाँ पे ये जो फंगल इन्फेक्शंस जो हुआ है तो ये सभी के इलाज में ITRACONAZOLE का ये ओरल सॉल्यूशंस जो है वो पेशेंट को दिया जाता है। तो थोड़ी देर ये ओरल कैविटी के अंदर वो सॉल्यूशन या फिर सस्पेंशन को रखते हैं और फिर धीरे धीरे जो है वो उसको स्वेलो करते हैं। फिर जो Aspergillosis जो हम कहते हैं कि एक टाइप का फंगल इन्फेक्शन होता है हमारे लंग्स के अंदर, कि यहाँ पे आप ये डायग्राम के अंदर देख सकते हैं कि लंग्स का ये वाला जो पोर्शन है तो यहाँ पे ये जो एस्परजिलस जो फंगाई होती है उसके कारण जो Aspergillosis जो होता है तो ये फंगल इन्फेक्शन को ट्रीट करने के लिए यूज़ किया जाता है। अगर समझो कि आप ट्रीट नहीं करते Aspergillosis को तो वो आगे आगे जाके आपके पूरी बॉडी के अंदर जो है वो फैल सकता है। तो ये वाले जो फर्स्ट डायग्राम के अंदर आपने देखा वो था Aspergillosis. फिर ये जो सेकंड डायग्राम के अंदर आप यहाँ पे जो देख रहे हैं उसको कहा जाता है Blastomycosis. और ये Blastomycosis होता है कि जब आप इनहेल करते हैं ब्लास्टोमाइसिस डर्मेटाइटिडिस स्पोर्स को, कि जो एक टाइप के फंगस के स्पोर होते हैं, और उसको समझो कि आप इनहेल कर लेते हैं आप हमारे ब्रीथिंग के दौरान, खास करके जब हम सांस लेते हैं तो उस वक्त समझो कि हवा के अंदर ये संक्रमण फैला हुआ है Blastomycosis का, तो उसके कारण भी आपको ये संक्रमण हो सकता है Blastomycosis का। तो इसके इलाज में भी ये ITRACONAZOLE यूज़ की जाती है। फिर Coccidioidomycosis जो है कि जो कोकाइडियोइडिस इमिटिस जो फंगस है उसके इन्फेक्शंस के कारण फैलता है, कि ये आप देख सकते हैं ये थर्ड वाले डायग्राम के अंदर। तो ये तीन ऐसे फंगल इन्फेक्शन है कि जो काफ़ी वाइटल होते हैं कि Aspergillosis की जो लंग्स के थ्रू फैलता है। सेकंड जो है वो Blastomycosis की, वो भी इनहेलेशन से ही आपकी बॉडी के अंदर एंटर होता है। और ये तीसरा वाला जो Coccidioidomycosis की, ये थर्ड वाले डायग्राम के अंदर। तो ये तीनों जो है वो ट्रीट ना की जाए तो जानलेवा हो सकते हैं, लाइफ थ्रेटनिंग कंडीशन बन सकती है। तो उसके इलाज के अंदर ITRACONAZOLE जो है वो यूज़ किया जाता है। फिर जो है कि Histoplasmosis जो है कि यहाँ पे आप देख सकते हैं ये वाले डायग्राम के अंदर, तो Histoplasmosis की जो फंगल इन्फेक्शन है, फंगस डिसीज है कि जो हिस्टोप्लाज्मा कैप्सुलेटम के फंगस के कारण होता है कि जो फंगस है हिस्टोप्लाज्मा कैप्सुलेटम उसके इन्फेक्शन के कारण ये Histoplasmosis होता है कि यहाँ पे पूरे बॉडी के अंदर ऊपर इस तरह से ये फंगल इन्फेक्शंस के कारण ये पैचेस जो है वो आप डेवलप हुए देख सकते हैं कि जिसको कहा जाता है Histoplasmosis. उसी तरह से Paracoccidioidomycosis के अंदर इस तरह से ये आप देख सकते हैं यहाँ पे कि ये भी एक क्रोनिक फंगल इन्फेक्शन है कि जो जीनस पैराकोकाइडियोआइडिस के कारण जो है वो फैलता है। तो ये जो अलग अलग फंगल इन्फेक्शंस के इलाज के अंदर ITRACONAZOLE यूज़ किया जाता है, तो आप जानते हैं उसके DOSE के बारे में। तो उसका लोडिंग DOSE, लोडिंग DOSE मतलब कि जो फर्स्ट जो DOSE दिया जाता है खासकर कि 200 milligram orally three times a day for first three days of therapy की जब पेशेंट की ट्रीटमेंट स्टार्ट होती है, कि जब डायग्नोस हो चुका है फंगस का और जब आप उसकी ट्रीटमेंट स्टार्ट कर रहे हैं तो जो फर्स्ट दिन होते हैं कि डे वन है ट्रीटमेंट का, उसी तरह से सेकंड डे है डे टू और तीसरा डे मतलब कि डे थ्री।
तो जब ट्रीटमेंट स्टार्ट की जाती है तो जो फर्स्ट जो डोजेज होते हैं तो वो रहेगा 200 मिलीग्राम थ्री टाइम्स डे। मतलब कि पेशेंट जो है वो 200 मिलीग्राम जो है वो मॉर्निंग में भी लेता है, 200 मिलीग्राम जो है वो आफ्टरनून में लेता है और फिर नाइट में फिर से 200 मिलीग्राम लेता है। तो ये हो जाएगा उसका loading dose for first three days. ये DOSE जो है वो पहले तीन दिन के लिए ही है। जैसे ही ये तीन दिन का ये ट्रीटमेंट कंप्लीट होता है लोडिंग DOSE का, तो फिर उसके बाद मेंटेनेंस DOSE जो है वो स्टार्ट हो जाता है कि जो 200 मिलीग्राम ओरली वंस और ट्वाइस अ डे। फिर समझो कि डे फोर है तो चौथे दिन जो है वो आप उसको 200 मिलीग्राम जो है वो देंगे वंस अ डे। मतलब कि जिसको हम ओडी लिखते हैं तो ओडी का इस तरह से होता है कि दिन में एक ही बार जो है वो पेशेंट मेडिसिन्स लेता है, या फिर कुछ केसेस के अंदर 200 मिलीग्राम जो है वो ट्वाइस अ डे, मतलब कि बीडी लिखा जाता है दिन में दो बार, तो वो इस तरह से रहेगा वन ज़ीरो वन। तो डिपेंड करता है कि पेशेंट के अंदर इन्फेक्शन कितना फैला हुआ है, तो उसके बेसिस के ऊपर ये मेंटेनेंस DOSE जो है वो आगे नक्की किया जाता है। फिर तीसरी बात आएगी कि ट्रीटमेंट कितने दिनों तक चलती है या फिर कितने महीनों तक ये ट्रीटमेंट चलता है। तो यूजुअली एटलीस्ट तीन महीने तक ये ट्रीटमेंट चलता है। कि ड्यूरेशन ऑफ थेरापी की हम बात करें तो at least three month and until the clinical parameters and laboratory shows the negative result. और ये तब तक आप मेडिसिन पेशेंट जो है वो खा सकता है कि जब तक उसका जो टेस्ट जो है वो नेगेटिव आना जाए और complete cure of the infections from the body, के बॉडी में से जो इन्फेक्शन है फंगस का वो कम्प्लीटली क्योर हो जाए और लेबोरेटरी के अंदर भी उसका जो रिजल्ट है वो कम्प्लीटली नेगेटिव आ जाए कि अब फंगल इन्फेक्शन जो है वो कम्प्लीटली नील हो चुका है, तब तक जो है वो ये थेरापी जो है वो चलती है। तो यूजुअली जो है उसके 100 मिलीग्राम के ये कैप्सूल्स जो है वो अवेलेबल होते हैं। कि समझो कि पेशेंट को 200 मिलीग्राम दिन में एक ही बार लेना है तो ये 100 मिलीग्राम के जो टैबलेट है वो दिन में दो बार ले सकता है। कि एक टैबलेट समझो कि आफ्टरनून में लेता है तो दूसरी जो है वो नाइट में ले सकता है। तो इस तरह से उसके डोजेस जो है वो तैयार होते हैं। अब बात करें उसकी प्रेगनेंसी के दौरान, तो प्रेगनेंसी के दौरान जो है वो ये मेडिसिन को यूज़ करना जो है वो थोड़ा रिस्की है, because FDA ने उसको कैटेगरी सी वाला जो है वो लेबल दिया है ITRACONAZOLE का। मतलब कि जो क्लिनिकल ट्रायल्स होते हैं और उसमें जो एनिमल स्टडीज़ होती है उसके अंदर ये मेडिसिन के जो है वो रिस्क पाए गए हैं कि जब एनिमल स्टडी में उसको यूज़ किया गया था तो उस जो फीटस के डेवलपमेंट के ऊपर उसकी असर पड़ती है, बट उसका जो रिस्क है वो ह्यूमन यूज़ के अंदर भी हो सकता है कि जिसके कारण एफडीए ने उसको लेबल कैटेगरी सी दिया है प्रेगनेंसी कैटेगरी के अंदर, सो उसको जो है वो अवॉइड करना चाहिए प्रेगनेंसी के दौरान। तो अगर आपके पास दूसरे ANTIFUNGAL के ऑप्शंस अवेलेबल है तो ITRACONAZOLE को जो है वो आप प्रेगनेंसी के दौरान जो है वो अवॉइड कर सकते हैं। फिर बात करें हम उसके मैकेनिज्म की, तो किस तरह से काम करता है। तो सिंपल हम समझे तो किसी भी फंगल सेल के डेवलपमेंट के लिए ये अर्गोस्टेरॉल जो है उसका होना ज़रूरी है। कि यहाँ पे आप देखो कि ये है हमारे पास ये फंगल सेल, कि ये फंगल सेल के आसपास होती है उसकी ये सेल मेम्ब्रेन की आप यहाँ पे देख सकते हैं कि फंगल का ये सेल मेम्ब्रेन की जो मैंने येलो कलर किया। अब ये सेल मेम्ब्रेन के डेवलपमेंट के लिए ज़रूर पड़ता है ये अर्गोस्टेरॉल का फॉर्मेशन हो। तो अर्गोस्टेरॉल कैसे बनता है किसी भी फंगस के अंदर, तो सबसे पहले स्क्विलिन और स्क्विलिन में से आगे लैनोस्टेरॉल बनता है और लैनोस्टेरॉल में से अर्गोस्टेरॉल बनता है और उसमें हेल्प करता है ये एंजाइम लैनोस्टेरॉल 14 अल्फा डीमिथाइलेज नाम का जो एंजाइम है वो लैनोस्टेरॉल से अर्गोस्टेरॉल बनने में हेल्प करता है। तो अब ITRACONAZOLE जो है कि जैसे कीटोकोनाजोल है, फ्लूकोनाजोल है, क्लोट्राइमाजोल है, कि जो अलग अलग क्लास के जो ये एजोल क्लास के ANTIFUNGAL मेडिकेशन से, तो ये क्या करते हैं, ये लैनोस्टेरॉल 14 अल्फा डीमिथाइलेज है उसकी एक्टिविटी को कंप्लीटली कर देते हैं इनहिबिट। तो ये समझो कि एंजाइम की एक्टिविटी इनहिबिट हो गई। तो यहाँ पे देखो लिखा है कि itraconazole act by inhibiting the fungal cytochrome dependent enzyme lanosterol 14 alpha demethylase, कि ये एंजाइम की एक्टिविटी इनहिबिट हो गई। तो अगर समझो कि स्क्वेलिन में से लैनोस्टेरॉल तो बन रहा है, बट लैनोस्टेरॉल में से अर्गोस्टेरॉल बनने के लिए ये जरूरी जो एंजाइम था उसकी एक्टिविटी इनहिबिट हो गई, तो जिसके कारण ये अर्गोस्टेरॉल जो है वो नहीं बन पाएगा। अब अर्गोस्टेरॉल नहीं है तो आगे फंगल सेल के जो सेल मेम्ब्रेन डेवलप करनी है उसके लिए ज़रूरी कंपोजिशन नहीं मिलेगा, जिसके कारण ये फंगल सेल जो है उसकी आगे जाके क्या हो जाएगी, कंप्लीटली डेथ हो जाएगी, जिसके कारण ये मेडिकेशंस लेने के बाद धीरे धीरे जो फंगल इन्फेक्शन है वो बॉडी में से कम होता जाता है और कंप्लीटली स्टॉप हो जाता है। तो when this enzyme is inhibited and block block the conversion of lanosterol to ergosterol which disrupt the fungal cell membrane and synthesis, के फंगल सेल का जो सिंथेसिस होता है उसका मेम्ब्रेन का सिंथेसिस होता है वो कंप्लीटली डिसरप्ट हो जाता है और उसके कारण फंगस जो है वो अपना आगे सर्वाइव नहीं कर पाती और उसकी डेथ हो जाती है। अब जानते हैं ये मेडिकेशंस के साइड इफेक्ट। तो कॉमन साइड इफेक्ट में आपको नोजिया मतलब कि जी मचलता है आपका, और जैसे ही जी मचलता है तो ये मेडिसिन लेने के बाद आपको जो है वो वॉमिटिंग्स हो सकते हैं। तो ये उसके कॉमन साइड इफ़ेक्ट है। फिर कुछ लोगों को एब्डोमिनल पेन जैसा जो फील होता है ये मेडिकेशंस लेने के बाद, आपके स्किन ऊपर रैशेस डेवलप हो रहे हैं, आपको ऐसा लगेगा। हेडेक जैसा भी कई बार फील होता है, वीकनेस फील होगा बॉडी के अंदर, कुछ लोगों को डायरिया हो जाता है, फटीग की कंडीशन। तो ये सब अलग अलग जो है वो सिम्टम्स देखने को मिलते हैं ITRACONAZOLE के SIDE EFFECTS के तौर पे। तो ये थे उसके कॉमन साइड इफ़ेक्ट, कैसे सिम्टम्स जो है वो डेवलप होते हैं as a common side effect. अब जानते हैं उसके serious side effect. Serious side effects क्या है, तो ये मेडिकेशंस जो है वो लीवर रिलेटेड प्रॉब्लम्स करवा सकती है कि जो हेल्दी लीवर होता है इस तरह से कन्वर्ट हो सकता है कि जो कई बार फैटी लीवर भी हम कहते हैं, लीवर रिलेटेड प्रॉब्लम्स कहते हैं, फिर लीवर फेलियर भी हो सकता है, हार्ट के ऊपर भी उसकी असर पड़ती है तो हार्ट फेलियर जैसे कॉम्प्लिकेशंस हो सकते हैं, स्टीवन जॉनसन सिंड्रोम हो सकता है कि जिसके अंदर इस तरह से आपकी बॉडी के ऊपर जो है वो रैसिस वगैरह जो है वो डेवलप होते हैं कि ये जो आप यहाँ पे ये डायग्राम के अंदर देख रहे हैं, ऐसे रैसिस आपके बॉडी ऊपर डेवलप होते हैं, रेड कलर के जो पैचेस जैसा आप दिखना, एलर्जिक रिएक्शंस होना और एनाफाइलैक्सिस भी हो सकता है कि अगर आप ITRACONAZOLE को यूज़ करते हैं तो as a serious side effect. अगर इसमें से कोई भी साइड इफ़ेक्ट आपको ऐसा लग रहा है तो तुरंत जो है वो आपके डॉक्टर या फिर फार्मासिस्ट को मिलके आगे उसके सेफ अल्टरनेटिव जो है वो यूज़ करनी चाहिए। अब बात करते हैं कॉन्ट्रा इंडिकेशंस की कि किन लोगों को ये मेडिकेशन नहीं खानी है। तो do not take if you have the following condition. कौन सी अलग अलग कंडीशन में ITRACONAZOLE को यूज़ नहीं करनी है, तो do not take, ये खास याद रखें, because जब भी आप ऐसे कोई मेडिसिन रिलेटेड VIDEO LECTURE देखते हैं तो वहाँ पे कॉन्ट्रा इंडिकेशंस खास देखें, because use तो आपको स्टार्टिंग में ही पता चल जाएगा, बट ज़रूरी है साइड इफेक्ट एंड कॉन्ट्रा इंडिकेशंस को देखना, because कई बार यूज़ जो है वो आपके फेवरेबल में है, बट कई बार वो मेडिकेशन SIDE EFFECTS के कारण, कॉन्ट्रा इंडिकेशंस के कारण आप जो है वो यूज़ ना कर पाए। तो सबसे बेसिक पहले कंडीशन की समझो कि आपको पेरिफेरल न्यूरोपैथी का प्रॉब्लम है, मतलब कि जिसके अंदर आपके जो लेग्स और जो आपके हाथ होते हैं, आपके हाथ और, अ, पैर के जो नर्व्स है उसके रिलेटेड प्रॉब्लम है कि पेनफुल कंडीशन प्रॉब्लम प्रोड्यूस होती है कि आपकी जो न्यूरॉन्स होती है उसके अंदर आपको पेन होता है।
तो ऐसे कंडीशंस वाले जो पेशेंट है वो ITRACONAZOLE को यूज़ ना करें। फिर दूसरे ऐसे पेशेंट की जिनको हियरिंग लॉस का प्रॉब्लम है, कि ऑलरेडी जिनको कम सुनाई देता है, कि जिनको कम सुनाई देता है, हियरिंग लॉस का प्रॉब्लम है, तो ये लोग भी यूज़ ना करें। और low supply of oxygen rich blood to the heart, low supply oxygen वाला ब्लड जो है वो आपके हार्ट को कम पहुंच रहा है, तो ऐसे पेशेंट भी ITRACONAZOLE को ना खाए। चौथा कि अगर आपको हार्ट के वाल रिलेटेड प्रॉब्लम है, तो हार्ट के वाल रिलेटेड प्रॉब्लम है कि वो भी यूज़ ना करें, because अभी हमने उसके साइड इफ़ेक्ट देखी कि वो हार्ट फेलियर करवा सकता है, हार्ट रिलेटेड प्रॉब्लम्स करवा सकता है, हार्ट डिसीज करवा सकता है। फिर if you have a chronic conditions, conditions like chronic heart failure, chronic heart failure के जो पेशेंट्स हैं वो भी ITRACONAZOLE को यूज़ ना करें। छठी कंडीशंस की conditions like absence of stomach acid, कि आपकी बॉडी के अंदर स्टमक एसिड का जो प्रमाण है वो बहुत ही कम है या फिर एब्सेंस है, तो भी आपको ITRACONAZOLE को यूज़ नहीं करनी। फिर आ, साथ में एडवाइस ये रहती है कि अगर समझो कि कोई पर्सन ITRACONAZOLE यूज़ करता है तो उसके साथ साथ में ऐसे मेडिकेशंस दिए जाते हैं कि जिसको हम कहते हैं प्रोटॉन पंप इनहिबिटर्स, जैसे कि ओमिप्राजोल जो है वो उसके टैबलेट्स जो है वो साथ में पेशेंट्स को दिए जाते हैं, रेबिप्राजोल है या फिर पेंटोप्राजोल। प्राजोल समझो कि सूटेबल नहीं है पेशेंट्स को तो histamine H two receptor antagonist की जो हम कहते हैं कि रेनिटिडिन है, सीमेटिडिन है, निजाटिडिन वगैरह जैसे मेडिसिन्स भी ITRACONAZOLE के साथ पेशेंट्स को दिए जाते हैं कि जिससे स्टमक एसिड रिलेटेड जो है वो प्रॉब्लम ना हो। फिर बात करें उसके वार्निंग्स की, तो ITRACONAZOLE के लिए जो ट्रीटमेंट की जो वार्निंग्स होती है, एक तो ITRACONAZOLE में डिक्रीज your stomach acid, कि आपके बॉडी के अंदर जो स्टमक एसिड प्रोड्यूस होता है उसकी मात्रा को ये कम कर सकता है। ITRACONAZOLE में डिक्रीज your kidney function, कि आपकी किडनी के जो फंक्शन है वो डिक्रीज करवा सकता है। तीसरा जो देखें यहाँ पे हम पॉइंट और कॉन्ट्रा इंडिकेशंस और वार्निंग के साथ देखें तो ये नौवा पॉइंट की ITRACONAZOLE में cause visible water retention, water retention का प्रॉब्लम हो सकता है आपकी बॉडी के अंदर। फिर ITRACONAZOLE में कोज एबनॉर्मल लीवर फंक्शन, कि आपके लीवर का जो फंक्शन है वो एबनॉर्मल करवा सकते हैं, जिसके एबनॉर्मल लीवर फंक्शन टेस्ट आ सकता है in person with liver problem. And itraconazole में cause chronic obstructive pulmonary disease, कि इसके कारण आपको सीओपीडी का भी प्रॉब्लम हो सकता है। तो ये सब उसके वार्निंग्स, कॉन्ट्रा इंडिकेशंस रहते हैं ITRACONAZOLE के। तो प्रॉपर ये सब पैरामीटर्स की स्टडी करने के बाद ही कि अगर आपको इनमें से कोई भी कॉम्प्लिकेशन से तो ITRACONAZOLE को जो है वो अवॉइड करनी चाहिए। उसके बजाय दूसरे जो सेफ अल्टरनेटिव होते हैं कि जैसे कि आप फ्लूकोनाजोल है, कीटाकोनाजोल है, जैसे दूसरे ANTIFUNGAL जो है वो आपके हेल्थ केयर प्रोवाइडर्स के एडवाइस के अकॉर्डिंग टू यूज़ कर सकते हैं। तो जब भी ऐसे मेडिसिन रिलेटेड स्टडी करें तो उसके warnings, contraindication and side effect जरूर से देखें और उसके बाद ही आपके फार्मासिस्ट या फिर हेल्थ केयर प्रोवाइडर के एडवाइस के अकॉर्डिंग ही मेडिसिन लेना स्टार्ट करें। So thank you for watching. PharmaRocks के जो लेक्चर नोट्स होते हैं वो PHARMAROCKS की ऐप ऊपर आप एक्सेस कर सकते हैं कि जहाँ पे आप study related, medicine related courses access कर सकते हैं। तो डाउनलोड करिए आप PHARMAROCKS और एक्सेस करिए study material, test series and VIDEO LECTURE PHARMAROCKS के ऐप ऊपर। तो Android user Android app download कर सकते हैं, आईफोन यूजर ऐप स्टोर से। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर मिल जाएगी। Good luck and all the best.